तो फेलो गाईज, आज का वीडियो का इलेक्ट्रोनिक्स, इलेक्ट्रिकल से कुछ लेना देना है, ठीक है, बट साइन्स से बहुत लेना देना है, तो अगर आपको साइन्स में इंटरस्ट है, वीडियो के एंड तक दिखे, आप गैरंटी करता, आप कुछ नया सीखेगा, टिखे, वीडियो के इंड तक दिखे, आपकोच नया इंटरस्टिंग सीखे गाई, अक्चले इंस्त्रग्राम से की डीम आया था, उसी का रेस्पॉंस में वीडियो बनाते है, तो देखो, टिक है, दोनों के शीट है, मेटल शीट है, एक जो एक शेप में एक फ्लाट है, लेकिन दोलोगों पानी में शोडता है, तोनों फ्लोट करता है, ठीक है, लेकिन ये प्लेन है, एक शेप में है, ठीक है, सेमी सर्कल शेप में है, सेमी स्फियर, ठीक है, अभी हम एक जरूरी पाइंट बताता है, ठीक है, ये फ्लोट करता है, सर्फस टेंशन से, ये फ्लोट क इसे से फ्लोट करते हैं, ती एक ऐसा भाई.. तो देखो दोनों में difference है कि कोई कि बल्कि यह जो फ्लोट करते हैं यह पानी का पॉपर्टी में यह इसका इसा की इसका पॉपर्टी का वजह से फ्लोट करते हैं.. ठीक है, यह main difference, कि surface tension liquid को होता, और bioncy object को होता, ठीक है, यह object का property है, वो float करता है, यह पानी का property है, इसको वो float कराता है, ठीक है, अभी कहे, surface tension, ठीक है, surface tension बोलने से आपका density से proportional है, ठीक है, अभी कोई भी गाड़ा चीज है, और लोग तेल है, ग्रीज है, जितना गाड़ा होएगा, तो surface tension ज्यादा होएगा, बोलने से अभी इससे गाड़ा चीज रहेगा, इससे ज्यादा heavy चीज को हो float करा सकता, ठीक है, अभी अब इसका जगा में क्या है, इससे गाड़ा, बोलने से अब grease डाल दिया, ग्रीज में float कराएगा, तो बहुत heavy ओला चीज भी float करेगा, ठीक है न, वही है, इसका density को depend करता है, surface tension, ठीक है, अभी हम न, इसका एक, इंट्रेस्टिंग जो चीज है, इंट्रेस्टिंग पार्ट हो करके दिखाता हो, यह देखो, ठीक है, इसमें देखो, दोनों का size भी same है, खाली हम बढ़ा कर दिया, ठीक है, पहले जब यह दोनों था, दोनों float करता था, ठीक है, जब size बढ़ा कर दिया, ठीक है, प्लेन वाला float नहीं करता है, यह अंदर है, ठीक है, अब दिखाता है, यह देखो, उपर से front भी हो अगकर समझ नहीं आता, ठीक ठीक है, जब size बढ़ा कर दिया, यह float करता है, यह देखी, ठीक है, जब size बढ़ा कर दिया, जो बहुंसी वाला है, वो float करता, surface tension वाला float नहीं करता, ठीक है, मतले वही है, कि जब heavy हो जाता न, तो पानी का density उतना है नहीं है कि इसको float करा है, ठीक है, जब heavy हो जाता, पानी क density उतना नहीं है कि object को float करा है यह heavy हो गया ठीक है बड़ा हो गया जब छोटा था तो पानी का density से float करना float कता था जब heavy हो गया पानी का वास capacity नहीं is float कराने का लेकिन जब हम लोग object को बड़ा करते तब तो इसका वाम्ट से अबज़ें जब जाता एंड का टिक है तो इसका वाम्ट पान्षी जादा हो जाता बड़ा उगिया वैट बड़ा हो या भय जी जाता ओडा दंड की सरफेस ए ज्रीग ज़या जाता था आण तो बां इन स्राइल पिड़ा हो जे बड़ी तो यही है कि buoyancy और surface tension और यही difference है, कि buoyancy जो है, ऑपजेक्ट का property है, ठीक है? बलकि surface tension पानी का property है ठीक है? आप जो मकडी है, चिंटी है, जो भी चोटा object है पानी में जो उपड़ से फ्लोट करता है, एसब जो है, surface tension का वज़े से float करता ठीक है आप बोलने से more example दे सकता even side view से दे रहा है आप कभी भी कुछ glass को fill करता तो उप़र एक हलका एक curve बनता ठीक है वो curve ए surface tension surface tension से लिक्वीड हमेशा sphere shape लेने के tend करता ठीक है the tendency of liquid to form a spherical shape इस surface tension बोल सकते ठीक है stress करके density जिसका surface उसे इतना ज्याद है उतना वो dense है ठीक है तो आज का बड़िए electronics में तो नहीं था science से related था ठीक है तो होप अब को समझ आगी है कि surface tension क्या है यह है surface tension यह है बाइंसी यह दोनों को relate नहीं करना कोई भी object float करता इसका मतलब यह नहीं है कि हो आरके में निक को पिंसिल से फोग करता ठीक है ना दोनों अलग है उसको mix नहीं करना है और वीडियो अच्छे लगाए तो लाइक करें सब्स्क्राइब करें शेयर करिए मिलते हैं नया वीडियो में तब तक लिए सिख रही है बाइ